आईए दोस्तों आज के ब्लोग में हम चलते हैं खेतों की सहर करने के लिए केतना सुन्दर मौसम है बरसाथ आने वाला मौसम बना हुआ है आज और सूरज देवता जो है वो भी दिखाई नहीं दे रहे हैं यह देखिए कैसा बादल बने हुए है उपर तक यह हरी हरी घास हम लेकर ले जाएंगे आज बक्रियों के लिए घर पर बक्रियां रखी हुई है कितनी सुन्दर हरे आली है यहां पर और भांजा भी आया हुआ है साथ में तो भांजा के साथ भी कुछ बातचीत करेंगे उसको दिखाएंगे की खेतों में क्या-क्या होता है पहले थोड़ा घास की कटाई कर लेते हैं तो लग गये हैं अपने काम पर घास कटाई के बाद हम कुछ खेत के सायर करेंगे जिसमें देखेंगे कि इस पोधे पर क्या-कुछ लगता है थोड़ा सा वीडियो फणी होने वाला है गधे हैं पर के भीडियो आए यान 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 उड़ा झाल कर दो घजिए लगार कर दो तो यह जो अपने घास की कटाई की है पशुक बखरियों के लिए तो यह भब मुश में डालेंगे एक गट्टे में थोड़ा सा लगता है हमें और काटना पड़ेगा घास यह हमारा बतीजा धीरच घास तो नहीं काटना आता इसको पर यह उसमें कटा कटाया जू डाल रहा है शाबाश यह जो दोस्तों हमारा फाइनली जो खास है बगरी के लिए बिलकुल तैयार हो गया अब चलेंगे हम घर की तरफ वापसी आईए तरफ पर डाल यह जो शोड़े आता साटा कैंगे हमारा कैंगे हमारा इसका कैंगे हमारा इसका की तरफे तर जुट को चाहते हो यह खासा अँनलाओ को कiska कई Len Jesus हैंए डटतलाओ को Э epid wire इंद रहां रहां? इंद रहां जाज शयकर के घए पुआ है अिंद सताथ disponै तो गाई हमारा घरा आगे है तो गाई हमारा घरा आ चुका है जब आपके गड़की चलिए गड़कियो कर दो जांगे है तो गया कर्लीट है वह देखिए हम आम हमाना मारा इंतिजार कर रहे है यह देखिए कर कि आटियों करा चाप अज़िए का डोगई की डोगए अ हुआ हुआ है